दोस्तों, आज मैं लेके आया हूँ 24 मई की Current Affair, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है हर एग्जाम के लिए। वीडियो को शुरू से लेके एंड तक जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है हमारा, यूरोपीय संसद ने किस देश के साथ निवेश समझौते को फ्रीज करने की घोषणा की है? ये हमारे ऑप्शन। इसका जो राइट आंसर है वो है चीन, यानी ऑप्शन ए। हाल ही में चीन ने यूरोपीय संसद के साथ निवेश समझौते को फ्रीज करने की घोषणा की है। ये हमारा क्वेश्चन सेकंड, आरबीआई ने फुल केवाईसी पीपीआई की सीमा एक लाख से बढ़ाकर कितनी कर दी है? ये हमारे ऑप्शन। इसका जो राइट आंसर है वो है दो लाख, यानी ऑप्शन ए। हाल ही में आरबीआई ने फुल केवाईसी पीपीआई की सीमा एक लाख से बढ़ाकर दो लाख कर दी है। और हाल ही में आरबीआई के जो गवर्नर हैं वो है शक्तिकांत दास और आरबीआई का जो मुख्यालय है वो है मुंबई में। क्वेश्चन थर्ड है हमारा, श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये हमारे ऑप्शन। इसका जो राइट आंसर है वो है समीप सिल्वा, यानी ऑप्शन बी। हाल ही में समीप सिल्वा को श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन फोर्थ है हमारा, एशिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? ये हमारे ऑप्शन। इसका जो राइट आंसर है वो है गौतम अडानी, यानी ऑप्शन सी। हाल ही में गौतम अडानी एशिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति की लिस्ट में है। क्वेश्चन फिफ्थ है हमारा, किस संगठन में युवाओं के लिए यंग वॉरियर नामक अखिल भारतीय अभियान की शुरुआत की है? ये हमारे ऑप्शन। इसका जो राइट आंसर है वो है यूनिसेफ, यानी ऑप्शन डी। हाल ही में यूनिसेफ ने यंग वॉरियर नामक अखिल भारतीय अभियान की शुरुआत की है, जो कि युवाओं के लिए है। दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेके एंड तक जरूर देखना और चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना। क्वेश्चन सिक्स्थ है हमारा, दिनेश मोहन का पिचहत्तर वर्ष की आयु में निधन हुआ है, वह एक प्रसिद्ध क्या थे? ये हमारे ऑप्शन। इसका जो राइट आंसर है वो है प्रोफेसर, यानी ऑप्शन ए। हाल ही में दिनेश मोहन जो कि पिचहत्तर वर्ष की आयु में उनका निधन हुआ है, वो एक प्रसिद्ध प्रोफेसर थे। क्वेश्चन सेवन है हमारा, बांग्लादेश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार स्वाधीनता पुरस्कार 2021 में कितने लोगों को दिया गया है? ये हमारे ऑप्शन। इसका जो राइट आंसर है वो है नौ, यानी ऑप्शन बी। हाल ही में नौ लोगों को बांग्लादेश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार स्वाधीनता पुरस्कार दिया गया है। क्वेश्चन एट है हमारा, किस संगठन ने कोविड नाइन्टीन का पता लगाने के लिए अर्ध मात्रात्मक विरोध रासायनिक की एलिसा परीक्षण विकसित किया है? ये हमारे ऑप्शन। इसका जो राइट आंसर है वो है आईआईएससी बेंगलुरु, यानी ऑप्शन ए।
हाल ही में आईआईएससी बेंगलुरु ने कोविड नाइन्टीन का पता लगाने के लिए एलिसा परीक्षण का विकसित किया है। क्वेश्चन नाइन है हमारा, किस खेल से संबंधित खिलाड़ी सामी केदिका ने संन्यास लेने की घोषणा की है? ये हमारे ऑप्शन। इसका जो राइट आंसर है वो है फुटबॉल, यानी ऑप्शन बी। हाल ही में सामी केदिका ने फुटबॉल से संन्यास लेने की घोषणा की है। क्वेश्चन टेन है हमारा, वर्ष 2021 में आयकर रिटर्न दाखिल करने की अंतिम सीमा क्या रखी गई है? ये हमारे ऑप्शन। इसका जो राइट आंसर है वो है तीस सितंबर, यानी ऑप्शन डी। हाल ही में आयकर रिटर्न दाखिल करने की समय सीमा दो महीने तक बढ़ा दी गई है और जो इसकी लास्ट समय सीमा है वो है तीस सितंबर। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए आपका चैनल Warrior Education News में। धन्यवाद।